नमस्कार, पाकिस्तान ने OIC की जो मीटिंग रखी थी, उसमें कुछ बहुत जादा डिवलप्मेंट नहीं दिखा, एड के वादे जरूर हुए, लेकिन अभी तक कोई एड उस हिसाब से पहुँचनी दिखी नहीं है, इन फैक्ट टाफ भी होता है, ऐसा नहीं होता कि आज व अगले साल तक, अगले साल के स्टार्टिंग में बन जानी चाहिए, और उसके बाद हम लोग इसके थूरू एड भेजना शुडू करेंगे, यह 57 देशों को बोलाया था, और 57 देशों में से सिर्फ 20 नहीं अपने फॉरेंड मिनस्टर भेज़े, बाकि कईों ने तो अपने अबसेडर भेज दिये, लेकिन इन इस्लामिक कंट्रीज में से, पाँच इसलामिक कंट्रीज के जो फॉरेंड नेस्टर थे, वो इंडिया में थे, जो के उसबेकिस्तान, ताजीकिस्तान, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और खिर्गिस्तान, अब यह पाँच देश इत इसने इंप्रिट्ट इसलिए हैं कि ये सारे के सारे देश अफगानिस्तान से सटे होगे हैं उसके करीबी देश हैं उसके बॉर्डर सटता है और इधर से एड़ बड़े अज़ा सकती है अगर वो पांच वहाँ नहीं थे तो पाकेस्तान से ही aid जा सकती है अफगानिस्तान पे या डिरेक्ली अफगानिस्तान लेंड करे पाकिस्तान पे कोई ट्रस्ट नहीं करना चाह रहा है सच तो यह है और तुर्की और मलेजिया के साथ मिल करके जो Islamic leadership स्थावित करना चाह रहा था पाकिस्तान उसको वो भी एक करारा जटका यहां लगा the reason being कि आपके साथ Islamic countries ही नहीं खड़े थे आपकी OIC में आये नहीं सारे नहीं आये पांच यहां पहुँच गए और बाकियों ने अभी अपने foreign minister नहीं भेजे तो एक यह भी पता लगा कि Islamic countries कितने अफगानिस्तान का issue था humanitarian crisis का issue था और मतलब Muslims का issue था Islam का issue था तब भी पाकिस्तान के बोलाने पर कितने foreign ministers पहुँचे और यह जो list है अगर आप इसको देखें 57 countries की उसमें से जाधातर की economy इस समय डामाडोल चल रही है economy की situation खराब है इसलिए जाधातर aid देने की position में नहीं है हाँ aid देने की position में कतर तो देई रहा था कतर ने तो किया ही और Saudi Arabia ने भी दिया लेकिन Saudi Arabia जो है वो पहले से दे रहा था इस से पहले से दे रहा था इस meeting में जो decide हुआ वो ये decide हुआ के हम food program set up करेंगे साथ में एक वो बनाएंगे organization जो के देगी वहाँ पे aid लेकिन in fact Qatar तो दे रहा था कतर तो पहले से ही बड़े अराम से और बहुत अच्छी aid दे रहा था लेकिन Qatar की aid directly काबोल लैंड कर रही थी इस meeting से दो देन पहले साओधी अरेबिया की aid भी directly काबोल लैंड करी पाकिस्तान क्यों ने गई बरुसा नहीं करते हैं लोग पाकिस्तान पर के पाकिस्तान खा जाएगा हम क्या करेंगे च्छे aircraft काबोल लैंड किये और उसमें humanitarian aid थी और वो चली गई अफगानिस्तान के पास अब इसमें से जो meeting थी इसमें 30 देशों ने बोला कि हम contribute कर सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके थोड़ा-थोड़ा करके भी अच्छा हो जाता है मतलब अगर थोड़ा-थोड़ा करके सबसके सब अपना अपना देना शुरू करते हैं तो मतलब एक country चल जाए इतना हो सकता है लिकिन सबसे बड़ी चीज़ के dollar नहीं मिला पैसा नहीं मिला सब ने से यह बोला कि हम aid देदेंगे दवाईया देदेंगे गेहू देदेंगे चाबल देदेंगे खाने के लिए देदेंगे और दूसी चीज़ें देदेंगे पैसा नहीं दे पाएंगे पैसा आपका तालिबान के हाथ में जाएगा जिसके लिए सबसे जादा पाकिस्तान तड़प रहा था के पैसा आ जाए डॉलर आ जाए वो नहीं मिला और वो अगर मिलता तो वो तालिबान के हाथ में जाता जो के हो सकता है कि पाकिस्तान के हाथ में वापस आ जाता और पाकिस्तान उसको यूज़ करता यह तालिबान के हाथ में जाएगा तो तालिबान हातियार खरीदने के लेकिन अब यह process बहुत दूर है क्योंकि अब वो जो organization वो बनी बाकिए और organization के एक chief ऑपॉइंट हो गए है No doubt about it लेकिन organization बनी बाकिए और इसमें कौन कौन members होंगे और कैसे उसका, क्या उसका स्वरूप होगा वो अभी बाकी है और उसके बाद वो aid directly किसके हाथ में जाएगी यह organization करेगी यह वो तालिबान के हाथ में जाएगी और वो वहाँ काम करेगी अगर यह organization तो इस organization के security किसके हाथ में होगी और कैसे चलेगी यह सारी जो बाते हैं यह अभी तक decide नहीं हो हैं और decide होना बहुत जरूरी है तभी यह aid properly distribute होगी और इसके सास्थ बाकी इसलामे कंट्रीज को भी डर है कि कहीं हमारी aid का misuse ना हो जाए तो अभी देखना बाकी कि कितना पाकिस्तान success पो लोगा in fact इंडिया के Republic Day में जब यह सारे पांचों कंट्रीज के chiefs आएंगे तब directly land करें उन country में वहां से ट्रक्स के थूँ चली जाए लेकिन पाकिस्तान के थूँ जाती हुए अब तो हमें दिखती नहीं कि पाकिस्तान में अभी तक permission दी भी नहीं है अगर हम लोग पाकिस्तान और कुछ दिन permission नहीं देता तो हम इन countries के थूँ एड दे सकते हैं इसे के स